तो दोस्त आज के इस वीडियो में बात करेंगे कि अगर तो सपोज आप प्राइवेट सेक्टर में जॉब करते हो और इसके बाद आपकी गवर्मेंट जॉब लगती है और जॉब लगने के बाद में जो आपने प्राइवेट और जॉब करी क्या उसका भी बैक्डराउंड वरिफिकेशन होता है तो उसी के बारे माद जिसकस करेंगे तो दोस्त मैं आपको बता दूं कि जब भी आप किसी प्राइवेट सेक्टर में जॉब करते हो और मालो एक साल हो गया दो साल तीन साल वाटेवर टाइम आपने प्राइवेट सेक्टर में दिया हुआ है इसके ब गर्मल डॉकुमें तो चेक होती हिने जो गवरेट की पॉलिसी है या जो जो कर में डारन प्राइवरिफिकेशन होता है अब बात आती है प्राइवेयर्ट सेक्टर की कि यह तो चौब करता Й install दूं कि यह Krankी करता है मतलब यह डिपेंड करता है कि आपको किस सेक्टर में ग की सेक्टर मतलब यहां पे कि अगर उस गवर्मेंट जॉब में आपका एक्सपीडियंस नहीं मांगए गार देखो बहुत सारी जॉब्स ऐसी होते हैं गवर्मेंट सेक्टर की जहां पे आप अजब रेसर काउंट होते हो या अजब फ्रेसर यह आपको जॉब दी जाती है और आप बहुत सारी जॉब्स ऐसी होते हैं गवर्मेंट की जहां पे आपको सिर्फ एक्सपीडियंस वेस्ट पर लिया जाता है आपको एक साल दो साल तीन साल वो टैबर टाइम तो इस केस में होता कि अगर उस जॉब में एक्स्पीडियंस रिक्वार्ड गवर्मेंट की जॉ भी आपका background verification से होता है अप राइवेट सेक्टर से जो नौर्मली बैग्राण verification process होता है जैसे आप प्राइवेट सेक्टर में जॉब पाने के लिए आपका background verification होता है ऐसी government सेक्टर से भी आपका normal background verification होता है वही आपका bank statement हो गया form 16 हो गया पी रिटेल हो गई आपकी और इसके बाद में आपका जो पी अप में पास्बुक बगएर आती है वो प्रॉपर सो हो रही कि नहीं और उसमें प्रॉपर मेंशन है कि नहीं है आपकी प्राइवेट सेक्टर का तो यह कुछ पॉइंट्स हैं जो डिसकस होते हैं गवर्मेंट अगर गवर्मेंट सेक्टर में आपका एक्सपीरियंस मागा गया है तो अब जैसे बीटी सी टीचर्स की जॉब हो गई आर्मी की जॉब हो गई और फिर्ल्ड की हो गई तो वहां पर आपको प्राइवेट एक्सपीरियंस की जरूरत नहीं होती है कुछ डिपार्टमेंट अगर होने कई कि रेक्कोर्वार्ब्लम तो अगर आपने कभी भी जॉब किया हुआ फ्राइवेट सेक्टर में आपको ये डर लग रहा है कि नहीं कुछ और प्राइवेट प्राब्लम नहीं होने वाली अगर गवर्मेंट सेक्टर में एक्सपीरिंस नहीं मांगया किया है तो तो बस आज की वीडियो में इतना ही वीडियो गर अच्छा लगओ तो लाइक से रहे चैनल सब्सक्राइब जरू करें मेरा नाम है शुबह मैं मिल तो अपने एक्षी वीडियो है तिल दैन हब ग्रेट सब्सक्राइब जचानल सब्सक्राइब तो अबयुक्त थासे नश्ब्सक्राइब गर्ड़ियो